Happy Navratri to all of you. और नवरात्रि शुरू हो चुकी है, सो सब लोग व्रत तो रखते ही होंगे, कोई नौ दिन का रखता है तो कोई फर्स्ट एंड लास्ट रखता है। सो व्रत रहो तो कुछ तो खाने का तो मन करता है और इसलिए मैंने बनाया है साबूदाने का बड़ा और धनिया और मूंगफली की चटपटी सी चटनी। और ये इतना टेस्टी बना था कि मैंने सोचा था मैं सिर्फ एक खाऊंगी, बट मैंने चार खा लिए थे। और ये ऊपर से बहुत क्रिस्पी होता है और अंदर से बहुत सॉफ्ट होता है। Hello everyone, welcome back in my new cooking video. So sabudana vada बनाने के लिए मैंने लिया है वन एंड हाफ कप साबूदाना, जिसे मैंने one and half cup water में ओवरनाइट सोक किया है। और मैंने लिया है वन एंड हाफ कप मूंगफली, जिसे मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। जितना आपने साबूदाना लिया है उतना ही आपको लेना है मूंगफली और इसे ड्राई रोस्ट करना है। और मैंने लिया है बॉइल्ड तीन से चार बिग साइज़ वाले आलू, जिसे मैश करके साबूदाने में मिक्स करना है। साबूदाना बड़े की जो रेसिपी है वो बहुत ही ईजी है, इसमें कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट्स नहीं है जो आपको ईजिली अवेलेबल नहीं होगा मार्केट में या ऑनलाइन। और अब इसमें ऐड करना है हरा धनिया एंड ग्रीन चिली। और जब तक ड्राई रोस्ट हो रहा है मूंगफली तब तक मैं चॉपिंग कर लेती हूँ हरा धनिया और आ, हरी मिर्च का। और मूंगफली अच्छे से ड्राई रोस्ट हो चुका है, सो मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी एक बड़े से प्लेट में ताकि ये ठंडा हो जाए, क्योंकि हमें इसे पाउडर बनाना है। सो मैं इसे पंखे के नीचे रख के आऊँगी सो that ये जल्दी से ठंडा हो जाए। अगर आप sabudana vada बना रहे हो तो मूंगफली को उसी टाइम रोस्ट नहीं करना, कुछ समय पहले रोस्ट करना या आप एक दिन पहले रोस्ट करके रख सकते हो, क्योंकि उसको ठंडा करने के लिए रखना पड़ता है, सो उसमें टाइम लग जाता है। और जब तक मूंगफली ठंडा हो रहा है तो मैंने सोचा कि मैं तब तक धनिया और मूंगफली की चटनी बना लेती हूँ। तो इसके लिए मैंने लिया है धनिया, अदरक, हरी मिर्च और मैंने लिया है सेंधा नमक। व्रत में सेंधा नमक खाते हैं। और मूंगफली लिया है मैंने, वही रोस्टेड मूंगफली लिया है। थोड़ा सा मैंने अलग प्लेट में रख दिया था तो ये जल्दी ठंडा हो गया था। और मैंने इसमें डाला है नींबू, और नींबू के साथ मैंने डाला है इसमें पानी। इसमें पानी नहीं डालेंगे तो ये चटनी बनके अच्छे से तैयार नहीं होगी। और इंस्टेंट चटनी बनके रेडी हो गया है और पीनट भी हो गया है ठंडा, तो मैंने इसका छिलका हटा के इसको पाउडर बना लिया मिक्सी में। और अब मैं इसको मिक्स करूँगी आलू और साबूदाने के साथ अच्छे से एक डो टाइप का इसको बनाना है। सो मैंने डेढ़ कप साबूदाना लिया था और डेढ़ कप ही मूंगफली लिया था, दोनों का जो रेशियो रेशियो है वो सेम था। और और अगर आप चाहे तो मूंगफली थोड़ा कम भी रख सकते हो अगर आपको मूंगफली ज़्यादा पसंद नहीं है। और अब ऐड किया है मैंने इसमें धनिया और हरी मिर्च, और ऐड करना है इसमें सेंधा नमक। व्रत में अगर आप सेंधा नमक खाते हो तो आप ऐड कर सकते हो। फिर इसमें मैंने ऐड किया है जीरा और नींबू, मैंने हाफ नींबू ऐड किया है। अगर आप खट्टा ज़्यादा खाते हो तो आप आधा नींबू एक और इसमें निचोड़ सकते हो, क्योंकि नींबू बहुत जूसी था तो मैंने हाफ नींबू ही निचोड़ा था इसमें। और सारे को अच्छे से डो बनाना है अब।
और अब मैं डाल रही हूँ कढ़ाई में देसी घी। अगर आप रिफाइंड ऑयल यूज करते हो तो आप रिफाइंड ऑयल यूज कर सकते हो। मैं फ़िलहाल इसको देसी घी में बना रही हूँ। और जब तक घी गर्म हो रहा है मैं इधर बना लेती हूँ सारी टिक्कियाँ। और टिक्कियों को पहले राउंड शेप देना है और राउंड शेप देने के बाद उसे सॉफ्टली प्रेस करना है, उसे कभी हार्डली प्रेस नहीं करना है वरना टिक्की टूट जाएगी। और कुछ टिक्कियाँ बनके हो गई हैं तैयार और घी भी गर्म हो गया है, सो मैं इसमें डाल देती हूँ साबूदाने की टिक्कियाँ और लगभग पाँच गई हैं इसमें। और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक आपको फ्राई करना है। और एक तरफ का जब ब्राउन हो जाए तो आप उसे पलट के दूसरी तरफ कर देना और दोनों तरफ अच्छे से जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो उसे निकाल लेना है। और इसी बीच मैं इसको ट्रांसफ़र कर लेती हूँ चटनी को एक बोल में। और चटनी का कलर बहुत ही अच्छा आया हुआ था। चटनी का कलर तो अच्छा है ही, खाने में भी बहुत टेस्टी था ये। जब मैंने टेस्ट किया तो बहुत ही टेस्टी, चटपटी सी, खट्टी सी, मीठी सी, मीठी सी तो नहीं थी, खट्टी सी चटनी थी। और टिक्की दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है और अच्छे से पक चुकी है। सो अब मैं इसे निकाल के दूसरा बैच इसमें डाल दूँगी। इसे मैंने निकाल के वहीं पे रख दिया है कढ़ाई के ऊपर ताकि जो एक्स्ट्रा घी है वो कढ़ाई में चला जाए। और तब तक मैं इस इसमें डाल देती हूँ दूसरा वाला टिक्की का बैच। और जब तक ये मैं इसमें डालूँगी तब तक सारा घी उसमें से निकल जाएगा, तो मैं उसे प्लेट में ट्रांसफ़र कर दूँगी। मैं अपने बचपन की एक स्टोरी सुनाती हूँ। जब नवरात्रि में मेरी मम्मी नौ दिन व्रत रहती थी ना, तो जब वो कुछ बनाती थी तो मुझे वो खाना खाने का बहुत मन करता था कि मुझे खाना है, तो उसके चक्कर में मैं भी व्रत रहती थी। तो मम्मी बोलती थी ना, एक तरफ से खाना खा लेना और एक तरफ से जो मैं बना रही हूँ व्रत के लिए वो खा लेना। तो बचपन में मैं ऐसे ही करती थी। तो चलो अब टिक्की बन के हो गई है रेडी और अब बारी है इसे सर्व करने का। और मैं इसे दो तरीके से सर्व कर रही हूँ, आपको जैसे पसंद है आप उसको वैसे सर्व कर सकते हो। जब प्लेट को अच्छे से सजाओ ना तो खाना अगर टेस्टी भी नहीं है तो टेस्टी लगता है और खाने का मन करता है। तो खाना को हमेशा जो है अच्छे से सजा के देना चाहिए सामने, तो सामने वाले को अगर देखने में अगर खाना अच्छा लगेगा ना तो वो उसको खाने का मन भी करेगा। सो खाना हमेशा अच्छे से सजा के देना चाहिए। और जो बड़ा है ना ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बना हुआ है और अंदर से बहुत सॉफ्ट बना हुआ है। तो क्रंची के साथ साथ जो सॉफ्टनेस है वो जब आप खाओगे तो बहुत ही अच्छा लगता है। ये कॉम्बिनेशन क्रंचीनेस एंड जो सॉफ्टनेस होती है जब वो आता है ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है खाना खाने में। सो, मैंने sabudana vada और चटनी का दो प्लेट्स रेडी कर दिए हैं और अब बारी है इसे खाने का, एंजॉय करने का। तो हम लोग इसे एंजॉय करेंगे और आप लोग भी अपने घर पे बना के इसे एंजॉय ज़रूर करना, बहुत ही अच्छा लगेगा। इस नवरात्रि आप इसे ज़रूर ट्राई करना घर पे, अगर कभी ट्राई नहीं किया है, अगर ट्राई भी ट्राई किया भी है तो जैसे मैंने रेसिपी बताई है उस तरीके से आप ट्राई करना तो आपको अच्छा लगेगा। एंड वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe my channel.